नमस्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है चलिए परसंद पढ़ते हैं मदू कांकरिया का जनम कब हुआ था तो मदू कांकरिया का जनम 1967 को कौल काता में हुआ था विपत का कहानी संग्रे के लेखर का नम बताईए शचीदानंद हिराननद वात्षायन अगे विपत गा कहानी संग्रे के लेखर है सचितनन्द हिरानन्द वादसाइन अगे का जनम कब हुई तो जनम हुआ सन 1911 में उत्तरप्रदेश के देवरीया जिले के कशिया गाव में सचितनन्द हिरानन्द वादसाइन अगेजी का जनम हुआ था नेक्स्ट है सरणार्थी कहानी संग्रे के लेखे का नाम बताईए तो सरणार्थी कहानी संग्रे के लेखे का नाम सचिदानन्द हीरानन्द वादसेन अगे है सचिदानन्द हीरानन्द वादसेन अगे सरणार्थी कहानी संग्रे के लेखे का नाम नेक्स्ट है बहती गंगा उपनियास के लेकर का नाम बताईए बहती गंगा उपनियास के लेकर का नाम सिव परसाद रुद्र है रुद्र इनका उपनाम है बहती गंगा उपनियास का नाम है और सिव परसाद इनका मूल नाम तो पूरा नाम पढ़ते हैं तब होता है सिव प प्रस्तूत के जा रहे हैं यानि वहां से बना बना करके प्रस्तूत के जा रहे हैं तो दोस्तों लाइक तो मारी दीजेगा और लाइक भी नहीं मारे तो वह या कम से कमेंट तो कर दीजिए चलिए सचिदानन्द हिराननद वात्सायन अगे जी को जेल क्यों जाना पड़ा तो करांतीकारी आंदोलन में भाग लेने के कानून को जेल जाना पड़ा था जेदोल कहानी संग्रे के लेखक का नाम बताई है सचिदानन्द हिराननद वात्सायन अगे जी का कहानी संग्रे है जेदोल तो जेदोल कहानी संग्रे है वो किसका कहानी संग्रे है ये सचिदानन्द हिरानन्द वात्सायन अगेजी का कहानी संग्रे है अगला परसन पत्ता खोर उपनियाश की लेखे का का नाम बताईए पत्ता खोर उपनियाश की लेखे का का नाम मधू कांकरिया का ये उपनियाश है पत्ता खोर पत्ता खोर उपन्यास है हूँOW मधु कांक्रिया का उपन्यास है अगला परशन्कु निमंद संग्रह के लेकत का और अगला परशन भगंदूत कावेसंग्रह के कवि का नाम बताईये सच्चिदांद spricht जानद वात्सायन अगे जी का ये कावे संग्राय भगंदूत तो कमेंट जरूर करें और साथी साथ लाइक भी मार ही देवें